आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अपने Aadhar card में address को चेंज करना चाहते हैं बिना आधार सेंटर जाए घर बैठे online अपने मोबाइल फ़ोन से, तो किस तरह से आप घर बैठे ही अपने Aadhar card में address को चेंज कर सकते हैं। मैं आपको इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बिल्कुल नए तरीके से बताने वाला हूं। जी हां दोस्तों, आप घर बैठे ही online अपने मोबाइल फ़ोन से बिना आधार सेंटर गए अपने Aadhar card में address को चेंज कर पाएंगे। उसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखना है, तभी दोस्तों आपको समझ में आएगा किस तरह से अपने Aadhar card में address change कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या होगा, अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपको सर्च करना है U I D A I. Search करने के बाद U I D A I का ऑफिशियल वेबसाइट आ जाएगा। इस पर दोस्तों आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों यू I D I के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप क्लिक करोगे, आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे आपको इंग्लिश लैंग्वेज सेलेक्ट कर लेना है। लैंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे आपको नीचे इंस्टॉल करना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपडेट आधार का ऑप्शन दिखाई देगा। फर्स्ट में सिंपल सा आपको अपडेट आधार वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों अपडेट आधार वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे, आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब आपको नीचे इंस्टॉल करना, नीचे आने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा update address in your Aadhaar. इस ऑप्शन पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों इस ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे, आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब नीचे इंस्टॉल करोगे तो आपको यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिखाई देगा, पर आपको कुछ नहीं करना, आपको ऊपर जाना है। ऊपर जाने के बाद एक लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल सा आपको इस लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। माई आधार में आपको लॉगिन करना है, तो लॉगिन करने के लिए लॉगिन की क्लिक करेंगे। उसके बाद जिसके भी Aadhar card में आप address change करना चाहते हैं उसका आधार नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद इस कैप्चे को यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आपको सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। आपके Aadhar card के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा, रजिस्टर्ड होगा, उस पर ओटीपी जाएगा। उस ओटीपी को इंटर ओटीपी में डाल देना है। उसको लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। मैं अपना आधार नंबर यहाँ पे डाल दिया हूँ, उस कैप्चे को फिल कर दिया हूँ। अब दोस्तों मैं सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। याद रहे दोस्तों, online आधार में address change करने के लिए आपके Aadhar card में मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है, ठीक है। मेरे Aadhar card में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर ओटीपी आ चुका है। आप देख सकते हैं, मैं ओटीपी को कॉपी कर लेता हूं। ओटीपी कॉपी करने के बाद आपको करना क्या होगा, नीचे में देखिए इंटर ओटीपी का ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ पे इस ओटीपी को इंटर कर देना है। ओटीपी इंटर करने के बाद आपको क्या करना है, नीचे में लॉगिन का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल सा आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, नीचे आपको आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा address अपडेट का। आप यहाँ पे देख सकते हो एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा address अपडेट का। तो सिंपल सा आपको करना क्या होगा, address को अपडेट करना है या चेंज करना है। तो address अपडेट का ऑप्शन जो दिखाई दे रहा है, सिंपल सा आपको address अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों address अपडेट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके सामने दो ऑप्शन आएगा। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है update address online, फर्स्ट वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे दोस्तों update address online के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अब दोस्तों प्रोसीड टू अपडेट आधार का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल से आपको प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ये जो प्रोसेस मैं बता रहा हूँ इससे आप दोस्तों अपने Aadhar card में नाम चेंज कर सकते हैं, डेट ऑफ बर्थ चेंज कर सकते हैं और दोस्तों जेंडर भी चेंज कर सकते हैं और दोस्तों address भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैं अपने address को चेंज करना चाहता हूँ अपने Aadhar card में, तो करना क्या आपको address का नीचे में ऑप्शन बना हुआ है, तो address वाले ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों address वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आप दोस्तों नीचे में प्रोसीड टू अपडेट आधार का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल से आपको प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों प्रोसीड टू अपडेट आधार के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पर प्रोसेसिंग चल रहा है, उसके बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपके Aadhar card में जो भी address होगा वो address आपका यहाँ पे शो कर जाएगा, पहले इंग्लिश में, उसके बाद नीचे में आपको हिंदी में शो कर जाएगा। आपको करना क्या होगा, नीचे इंस्टॉल ऑन करना। नीचे आने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा केयर ऑफ। तो केयर ऑफ में दोस्तों अपने गार्जियन का नाम यानी कि दोस्तों अपने फादर का नाम दे सकते हैं। अगर दोस्तों एक महिला है तो अपने पति का नाम यहाँ पे दे सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपके आइडेंटिटी प्रूफ में जो भी address है उसी तरह से address आपको यहाँ पे डाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों जो भी आपका address है वो address यहाँ पे आपको फिल करना और कुछ नहीं है। यहाँ पे लैंडमार्क दे देना है, पिन कोड डाल देना है, जिला ले लेना है और दोस्तों यहाँ पे आपको राज्य सेलेक्ट कर लेना है। ऑटोमेटिक पिन कोड डालने के बाद राज्य ऑटोमेटिक आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपको फादर का नाम डाल देना है यानी कि गार्जियन का नाम डाल देना है। अगर दोस्तों कोई भी महिला है तो उसका शादी हो गया तो अपने पति का नाम यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। और दोस्तों अपना जो भी address होगा वो address आपको बारी बारी से फिल कर देना है। चलिए दोस्तों मैं अपने यहाँ पे पूरा डिटेल डाल देता हूँ। और मैं एक बात बता देना चाहता हूँ दोस्तों, यहाँ पे केयर ऑफ में अगर आप इंग्लिश डालेंगे तो ऑटोमेटिक नीचे में दोस्तों आपको यहाँ पे हिंदी दिखाई, हिंदी में आपको टाइपिंग करके आ जाएगा। आपको डालने की जरूरत नहीं, अगर कुछ मिस्टेक होगा तो यहाँ पे हिंदी आप सेलेक्ट करके आप डाल सकते हैं, ठीक है। आप जो भी इंग्लिश में टाइप करेंगे वो दोस्तों हिंदी में ऑटोमेटिक आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों मैं अपना पूरा चीज़ यहाँ पे फिल कर दूँ। फिल करने के बाद दोस्तों मैं आपसे मिलता हूँ। मैंने दोस्तों यहाँ पे पूरा डिटेल फिल कर दिया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अपना यहाँ पे केयर ऑफ में अपने गार्जियन का नाम दे दिया हूँ। उसके बाद दोस्तों अपना पूरा डिटेल यहाँ पे दे दिया हूँ। उसके बाद आपको करना क्या होगा, select valid supporting document type का ऑप्शन पे क्लिक करके एक दोस्तों डॉक्यूमेंट आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा।
जो भी डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करने चाहते हैं वो दोस्तों अपना यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद जो भी आप यहाँ पे सेलेक्ट किए हैं उसी के रिलेटेड आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर देना है। यहाँ पे दोस्तों जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है कि इन सभी में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। जो भी दोस्तों डॉक्यूमेंट अपलोड करेंगे उस डॉक्यूमेंट में जो भी address अपने aadhar card में रखना चाहते हैं, चेंज करना चाहते हैं, वो address उस डॉक्यूमेंट में रहना चाहिए, ठीक है। ये बात का आप ध्यान रखेंगे तभी दोस्तों आप यहाँ पे अपने address को चेंज करेंगे। तो यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट आपको सेलेक्ट कर लेना है। चलिए दोस्तों मैं अपने एक डॉक्यूमेंट यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर दोस्तों मैं अपने बैंक पासबुक को सिलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे ओके का ऑप्शन दिखाई देगा, ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों आपको करना क्या होगा, view detail and upload document का ऑप्शन दिखाई देगा। सिंपल से आपको व्यू डिटेल अपलोड डॉक्यूमेंट का ऑप्शन पे क्लिक करना है, उसको कंटिन्यू टू अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों जो भी डॉक्यूमेंट आप पीडीएफ फाइल में बना के रखे होंगे, जैसे कि मैंने बैंक पासबुक का यहाँ पे अपलोड करूंगा तो बैंक पासबुक में पीडीएफ बना के रखा हूँ, ठीक है। दो एमबी से कम रखना है आपको। उसके बाद आपको करना क्या होगा, आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पे बैंक पासबुक में जो भी डॉक्यूमेंट मैं दिया हूँ वो यहाँ पे दोस्तों अपलोड हो चुका है सक्सेसफुली। यहाँ पे ग्रीन में पूरा हो चुका है, यहाँ पे हंड्रेड परसेंट दिखा रहा है, आप देख सकते हैं। अब आपको करना क्या होगा, नेक्स्ट का ऑप्शन दिखाई देगा, सिंपल से आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे दोस्तों अपलोड करके नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पर आपको कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद आप देख सकते हैं आपका address पहले इंग्लिश में आपका शो करेगा, उसको नीचे में आपका हिंदी में address शो करेगा। अब दोस्तों जो भी डॉक्यूमेंट आप दिए हैं उसको चेंज करना चाहते हैं, कुछ मिस्टेक है तो एडिट अपलोड address के ऑप्शन पे क्लिक करके दूसरा अब यहाँ पे डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। पर मेरे केस में पूरा सही है तो मैं करता क्या हूँ, यहाँ पे दो चेकबॉक्स बना हुआ है, दोनों चेकबॉक्स पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पर दोस्तों मैं अपने दोनों चेकबॉक्स पे क्लिक कर देता हूँ, दोनों चेकबॉक्स पे आपको क्लिक कर देना है। उसका नेक्स्ट का ऑप्शन बना हुआ है, नेक्स्ट के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक करना है। जैसे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने दोस्तों कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों अपने aadhar card में address को चेंज करने के लिए आपको पचास रुपये का चार्ज लगता है। अगर दोस्तों आप आधार सेंटर में भी जाएंगे तो आपको पचास रुपये लेगा, ठीक है। तो पेमेंट किस तरह से आपको करना है पचास रुपया, उसके लिए करना क्या होगा, एक चेकबॉक्स बना हुआ है इस पर क्लिक करेंगे और जिस जिसके थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं यहाँ पे दोनों में से कोई एक सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद मेक पेमेंट का ऑप्शन बना हुआ है, मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना। जैसे दोस्तों मेक पेमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करोगे आपके सामने दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पे कुछ देर प्रोसेसिंग चलेगा तो आपको थोड़ी देर वेट करना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पे पेमेंट करने के लिए बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं फोन पे, पेटीएम, गूगल पे, यहाँ पे बहुत सारा ऑप्शन दिया गया है। फिर दोस्तों यहाँ पे कार्ड का ऑप्शन दिया गया, यूपीआई के ऑप्शन दिया गया, यूपीआई में दोस्तों बहुत सारा ऑप्शन दिया गया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको नेट बैंकिंग के थ्रू यहाँ पे H D F C, State Bank of India, यहाँ पे दोस्तों बहुत सारा नेट बैंकिंग का ऑप्शन दिया गया, आप जिसके भी थ्रू यहाँ पे पेमेंट करना चाहते हैं वो पेमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप कार्ड के थ्रू करना चाहते हैं, यानी कि डेबिट कार्ड के थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं तो कार्ड के ऑप्शन पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। यहाँ पे दोस्तों मैं कार्ड के थ्रू पेमेंट करना चाहता हूँ, मैं कार्ड के ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे अब जो भी आपके डेबिट कार्ड का नंबर होगा वो कार्ड नंबर आपको सबसे पहले डाल देना है। उसके बाद एक्सपायरी डेट आपको डाल देना है। उसके बाद अकाउंट होल्डर नेम आपको यहाँ पे डाल देना है, यानी कि दोस्तों कार्ड में जो भी आपका नाम है वो नाम आपको डाल देना है। उसके बाद सीवीवी नंबर आपको डाल देना है। डेबिट कार्ड के पीछे में सीवीवी नंबर होता है, सीवीवी नंबर डाल देंगे। उसके बाद दोस्तों पे, पे नाउ का ऑप्शन दिखाई देगा। पे नाउ का ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपका पेमेंट सक्सेसफुली हो जाएगा। पेमेंट करने के बाद 15 से 20 दिन के बाद आप जो भी address दिए उसी address पर आपका Aadhar card आ जाएगा, जिसमें दोस्तों आपके Aadhar card में जो भी address चेंज किए हैं वो address चेंज होकर आपके घर के address पर सेंड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप online घर बैठे अपने मोबाइल फ़ोन से बिना आधार सेंटर गए अपने Aadhar card में address को चेंज कर सकते हैं।